Hello friends, welcome back to positive approach. This is Nitesh Bhardwaj. कैसे हो आप? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आपका मेरे चैनल positive approach में बहुत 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 स्वागत है। आज से हम TGT Non-Medical के syllabus के ऊपर चर्चा करेंगे और इसके जो कोर्स है उसको स्टार्ट करेंगे और TGT Non-Medical की प्रिपरेशन भी आज से स्टार्ट हो गई है। तो आइए शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए। हाँ, सबसे पहले मेरे चैनल positive approach को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि रोज़ आपको जो है इसके ऊपर आने वाली वीडियोस टाइम टू टाइम मिलती रहे। 12 बजे मैं नॉन मेडिकल मैथमेटिक्स के ऊपर वीडियो अपलोड करूंगा और 5 बजे जो है जीके इंडिया के ऊपर जो है वीडियो अपलोड की जाएगी। आइए तो शुरू करते हैं syllabus में। आपको मैं डिटेल में इसका syllabus बताऊंगा और बताऊंगा कि कैसे इसको हमें कवर करना है। तो जो TGT Non-Medical का syllabus है उसमें टोटल जो है 170 क्वेश्चन आएंगे, 170 क्वेश्चन होंगे और ईच क्वेश्चन जो है हाफ मार्क्स का होगा और जो मैक्सिमम मार्क्स होंगे वो हमारे 85 होंगे और टाइम जो है हमारे पास 2 घंटे होंगे। तो 120 मिनट हमारे पास होंगे और डॉक्यूमेंटेशन जो है आफ्टर एग्जाम जो होगी वो होगी कितने मार्क्स की, 15 मार्क्स की। तो अब आपको देखिए कि ये जो क्वेश्चन है ये किस तरीके से इन्होंने डिवाइड किए हैं। सबसे पहले मैं बताता हूँ आपको कि इसमें जो है टीचिंग एप्टीट्यूड, जो टीचिंग एप्टीट्यूड है, टीचिंग एप्टीट्यूड में आप मानकर चलिए कि इसमें साइकोलॉजी, फिलोसफी और पेडागॉजी जो है इन्वॉल्व्ड है। मतलब आप साइकोलॉजी का पोर्शन जो है ये टीचिंग एप्टीट्यूड के अंदर जो है मैं कवर करवा रहा हूँ। तो इसमें लगभग क्वेश्चन 15 से 20 होते हैं, 15 से 20 होते हैं। इस जो कमीशन हमें आते हैं इसमें ऐसा नहीं है कि एग्जैक्ट उन्होंने 15 कहा है तो 15 ही क्वेश्चन आएंगे। ये वेरी करते हैं, कई बार किस पोर्शन के थोड़े से ज़्यादा कर लेते हैं, किसी पोर्शन के कम कर लेते हैं। तो आप इनमें कंफ्यूज मत होइएगा। हमारे पास है क्वेश्चन 15 से 20 के बीच में जो है टीचिंग, टीचिंग एप्टीट्यूड के हमें क्वेश्चन आते हैं, यानी साइकोलॉजी के क्वेश्चन जो है 15 से 20 के बीच में आते हैं। उसके बाद दूसरा हम ले लेते हैं जीके, जनरल नॉलेज। जनरल नॉलेज के जो क्वेश्चन हैं वो आते हैं 40, 35 से 40 के बीच में जो है जनरल नॉलेज के क्वेश्चन आते हैं, जिसमें इंडिया जीके सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस जो है इंडिया जीके की है, इंडिया जीके, एचपी जीके और करंट अफेयर के जो क्वेश्चन है यहाँ पर आते हैं। और जो इंडिया जीके है इसमें लगभग 30 से 35 क्वेश्चन आएंगे, एचपी जीके के अप्रोक्सीमेट 5 क्वेश्चन आएंगे और करंट जीके के भी 4 से 5 क्वेश्चन आएंगे। तो ये जो क्वेश्चन है वेरी होते रहते हैं। कई बार एचपी जीके के 5 से 10 क्वेश्चन हो जाते हैं, करंट अफेयर के 5 से 10 हो जाते हैं, तो फिर इंडिया जीके कम हो जाएगा, या तो इंडिया जीके 30 से 35 आएंगे तो एचपी जीके के 2 आ जाएंगे, करंट अफेयर के भी 2 या 3 आ जाएंगे। मतलब जीके के जो क्वेश्चन है वो 40 के आसपास रहते हैं और इस तरीके से जो है उसको कवर किया जाता है। मतलब हमारा जो मेन जीके है वो है इंडिया जीके और करंट अफेयर। और इसके बाद जो है सब्जेक्ट के ऊपर आ जाइए। सब्जेक्ट में आया हमारा Maths, Maths हो गया, फिजिक्स हो गया और केमिस्ट्री हो गया। तो मैथ्स के क्वेश्चन भी लगभग आपको आएंगे तीस से पैंतीस, फिजिक्स के भी तीस से पैंतीस और केमिस्ट्री के भी तीस से पैंतीस। ऐसा नहीं है कि अगर इन्होंने बोला है तीस है तो तीस ही आएंगे, तीस से पैंतीस भी हो सकते हैं, फिजिक्स के भी ऊपर नीचे वेरी हो सकते हैं, लेकिन जो टोटल क्वेश्चन होंगे वो एक सौ सत्तर होंगे और इनका जो रेशो है वो ऊपर नीचे होती रहती है। अगर मान लीजिए मैथ के पैंतीस क्वेश्चन आ गए तो फिजिक्स के या केमिस्ट्री के थोड़े कम हो जाएंगे, या अगर मान लीजिए जीके में पैंतीस क्वेश्चन आ गए तो ये मैथ्स में तीस से ऊपर हो जाएंगे। इस तरीके से है इनका जो रेशो बनाया जाता है। ऐसा नहीं है कि इन्होंने कहा कि अगर तीस है तो ये तीस ही आएंगे, ये ऊपर नीचे जो है वेरी होते रहते हैं। तो ये हमारा syllabus हो गया। अब इसके बाद हमें आता है हिंदी। क्या आती है? जनरल हिंदी। जनरल हिंदी भी हमें आती है और जनरल इंग्लिश भी हमें आती है। इसके लगभग चार से पाँच क्वेश्चन होंगे और इंग्लिश के भी लगभग चार से पाँच क्वेश्चन होंगे। और इसके साथ साथ इसके साथ साथ हमें लॉजिकल रीजनिंग भी आती है। क्या आती है? लॉजिकल रीजनिंग। इसके साथ साथ हमें लॉजिकल रीजनिंग के भी तीन से चार क्वेश्चन जो है जनरली पूछ लिए जाते हैं। तो ये हमारा syllabus है। एक सौ सत्तर में टोटल क्वेश्चन होंगे, मैक्सिमम मार्क्स 85 होगा, टाइम 120 मिनट है, जिसमें टीचिंग एप्टीट्यूड पंद्रह से बीस क्वेश्चन आएंगे, यानी साइकोलॉजी के जो है पंद्रह से बीस क्वेश्चन आएंगे, इसमें कुछ भी पूछ लिया जा सकता है। उसका जनरल नॉलेज को तीन पोर्शन में डिवाइड किया गया है, इंडिया, एचपी और करंट अफेयर में, जिसमें जो सबसे ज़्यादा वेटेज है वो इंडिया जीके की है, फिर एचपी जीके और करंट अफेयर लगभग बराबर बराबर है। और ये क्वेश्चन जो है वेरी करते रहते हैं, पैंतीस से चालीस हो जाएगा। मैथ जो है तीस से पैंतीस है, फिजिक्स तीस से पैंतीस है, केमिस्ट्री तीस से पैंतीस है। अगर कोई पोर्शन ज़्यादा होगा तो दूसरे के ये कम कर देते हैं। और जो हिंदी है चार से पाँच क्वेश्चन हिंदी के, चार से पाँच क्वेश्चन इंग्लिश के, और जो लॉजिकल रीजनिंग है तीन से चार क्वेश्चन जो है लॉजिकल रीजनिंग के होते हैं। तो यह जो है हमारा H P T G T non medical commission का जो है पूरा syllabus है। इसमें हम ऐसा नहीं कह सकते कि जो एग्जैक्ट इन्होंने कहा कि तीस क्वेश्चन तो तीस ही आएंगे, नहीं, ऐसा नहीं है। ये क्वेश्चन जो है वेरी करते रहते हैं, ऊपर नीचे होते रहते हैं। आइए अब वन बाय वन देखते हैं कि कौन सा syllabus क्या क्या अपने अंदर कवर करता है। मैंने पहले भी कहा था कि हम डिटेल्स इसके syllabus के बारे में जानेंगे ताकि आपको जो है कोई और वीडियो देखने की जरूरत ना पड़े, इसलिए एक वीडियो में ही मैं आपको पूरी तरह से अच्छे से इसको बता दूंगा। अगर हाँ अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कल से जो है इसकी सीरीज पूरी तरह से शुरू हो जाएगी। कल से आपको मैथमेटिक्स की पहली वीडियो मिल जाएगी और आज जो है आपको इसका syllabus मैं दे रहा हूँ। तो जनरल नॉलेज में ये क्या क्या इंक्लूड करेगा, तो इसमें आएगा स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स आएगा, हिस्ट्री आएगी। अगर आप इसे का या तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या तो इसे रफ कॉपी पे नोट डाउन कर लीजिए। हिस्ट्री जो है इंडिया की भी होगी और हिमाचल प्रदेश की भी होगी। उसके बाद हमें जियोग्राफी से भी पूछा जाएगा, जियोग्राफी वाले पोर्शन को भी हमें पढ़ना है। और जियोग्राफी में मेन क्या है? जियोग्राफी में मेन है म्यूजिक, डांस, ट्राइब्स, आर्टिस्ट, ये इसमें जो है थोड़ा मेन है। उसके बाद इकोनॉमिक्स से भी हमें क्वेश्चन आएंगे, इकोनॉमिक्स भी हमें पढ़नी है। कॉन्स्टिट्यूशन से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, कॉन्स्टिट्यूशन को भी हमें पढ़ना है। न्यू इन्वेंशन जो हुई, न्यू इन्वेंशन, न्यू इन्वेंशन से भी क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद अवार्ड्स, अवार्ड्स को भी हमें पढ़ना है। Books and author, books and author से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इंडिया पॉलिटी भी है, इसमें पूछी जाती है। पॉलिटिक्स से भी जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये जो है हमारा जनरल नॉलेज का जो कंप्लीट syllabus है, यह जनरल नॉलेज में इन इन टॉपिक को जो है कवर किया जाता है। और करंट अफेयर वो तो रहेगा ही रहेगा, करंट अफेयर में कुछ भी पूछा जा सकता है। इसके बाद चलते हैं आगे। ये तो हो गया हमारे जनरल नॉलेज का। अगर अभी तक आपने इसका स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए। अब इसके आगे चलते हैं कि हमें फिजिक्स, फिजिक्स हो गया, Maths हो गया जो हमारे syllabus का है, केमिस्ट्री हो गया, ये तीन सब्जेक्ट हो गए। इसमें जो है 80 प्रतिशत, जो 80 प्रतिशत syllabus होगा वो होगा प्लस वन और प्लस टू का। 80 परसेंट क्या है syllabus प्लस वन और प्लस टू का, और सिक्स से लेकर टेन तक का है टेन परसेंट, हो गया नाइन्टी परसेंट, और जो टेन परसेंट बचा वो आएगा ग्रेजुएशन लेवल का, वो किस आएगा ग्रेजुएशन लेवल का। ये तीनों जो पोर्शन है फिजिक्स, Maths, केमिस्ट्री के लिए 80 परसेंट जो है प्लस वन प्लस टू का syllabus है, सिक्स से टेन तक का टेन परसेंट है और टेन परसेंट जो है वो है ग्रेजुएशन लेवल का। तो ये इस तरीके से जो है फिजिक्स, Maths और केमिस्ट्री को डिवाइड किया गया है, जिसमें जो है मैं आपको Maths जो है फुल डिटेल में पढ़ाऊंगा ताकि आपको Maths पढ़ने के लिए किसी और चैनल को विजिट ना करना पड़े, एक्स्ट्रा कोचिंग क्लासेस ना लेनी पड़े। इसलिए मैं आपको अपनी यूट्यूब चैनल पे positive approach में मैथ का है फुल डिटेल में करवाऊंगा और जीके जो है फुल डिटेल में करवाऊंगा और बीच बीच में फिजिक्स और केमिस्ट्री को भी करेंगे। यानी TGT Non-Medical की तो मैं आपको पूरी क्लासेस जो है करवाऊंगा। और अगर अभी से प्रिपरेशन करेंगे, अभी से हम तैयारी करेंगे, तभी जो है हमारा कमीशन आगे जाकर निकलेगा, क्योंकि सरकार ने बोल दिया है कि कमीशन जो है बहुत जल्दी आने वाला है। तो ये इस तरीके का जो है syllabus है। अब फिजिक्स में क्या होगा, waves, vector, motion, work energy, gravitation, kinetics, oscillation, thermodynamics, electrostatic, जो बहुत सारा syllabus है, मैं टाइम टू टाइम आपको इससे अवगत करवाता रहूंगा। आइए थोड़ा सा और ओवरव्यू ले लेते हैं। जैसे Maths का मैं आपको मोटा मोटा बता देता हूँ कि Maths में क्या क्या syllabus आएगा। इसमें हमें ट्रिग्नोमेट्री पढ़नी है, नंबर एक ट्रिग्नोमेट्री पढ़नी है, रिलेशन एंड फंक्शन पढ़ने हैं, रिलेशन एंड फंक्शन पढ़ने हैं। ये syllabus मैं आपको डिटेल में इसलिए करा रहा हूँ ताकि आपको एक ओवरव्यू मिल जाए कि हमें इस जो मैं आपको कोचिंग या आप कह सकते हैं कोचिंग अपनी वीडियोस में जो आपको पढ़ाऊंगा तो उसका आपको एक ओवरव्यू मिल जाए कि हम क्या क्या जो है पढ़ने वाले हैं। इसके बाद एल्जबरा, एल्जबरा हो गया, कैलकुलस हो गया, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हो गई, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हो गई, रीजनिंग हो गई, रीजनिंग हो गई, स्टैट हो गया, स्टैट हो गया, प्रोबेबिलिटी हो गई, वेक्टर अलजबरा हो गया, vector and three dimensional geometry हो गई, थ्री डी जियोमेट्री और लीनियर प्रोग्रामिंग हो गई, लीनियर प्रोग्रामिंग हो गई। जो है ये जो है Maths का जो है इसमें मेन मेन जो है syllabus इंक्लूड किया गया है, जिसमें भी जो हमसे पूछा जाता है वो सबसे ज़्यादा हमसे इंटीग्रेशन डिफ्रेंसिएशन वाले पोर्शन से पूछा जाता है, प्रोबेबिलिटी से भी काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, लेकिन इसको हम फुल डिटेल में जो है फुल डिटेल्स में पढ़ेंगे ताकि अगर 30 क्वेश्चन भी मैथ के आते हैं तो हमारे कम से कम जो है उसमें से 25 क्वेश्चन तो बिल्कुल ठीक हो, 30 में से हमारे 25 क्वेश्चन तो बिल्कुल ठीक हो। इस तरीके से जो है हम अपना मैथ को पढ़ेंगे। ये हो गया मैथ का ओवरऑल syllabus. अब इसके बाद बचती है हमारी हिंदी और इंग्लिश। क्या बचती है हमारी? हिंदी और इंग्लिश।
इसका भी मोटा मोटा मैं आपको ऊपर से दे देता हूँ। ये जो क्वेश्चन होते हैं ये हम कह सकते हैं कि ये हमारे लिए लड्डू क्वेश्चन है, लड्डू क्वेश्चन है। हम जनरली सोचते हैं कि इसे हम नहीं पढ़ेंगे, लेकिन ये वो क्वेश्चन है जो मैथ के कुछ जब टिपिकल क्वेश्चन आते हैं उनको हम कवर नहीं कर पाते, तो उनकी जगह जो है ये क्वेश्चन जो है हमें बहुत हेल्प करेंगे। अगर हम हिंदी और इंग्लिश को पढ़ लेते हैं, अगर मान लीजिए यहाँ से भी पाँच आ गए, यहाँ से भी पाँच आ गए, अगर हमारे आठ क्वेश्चन भी जो है दस में से ठीक हो गए तो चार नंबर हमारे सीधे पक्के हैं। बिल्कुल लड्डू क्वेश्चन होंगे ये। ऐसा नहीं है कि ये हिंदी और इंग्लिश में बहुत टफ आएगी, बस एक थोड़ा सा ओवरव्यू हमें लेना है इसके syllabus का, जो मैं आपको टाइम के साथ दे दूंगा। कोई बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ेंगे, बिल्कुल शॉर्ट पढ़ेंगे। जैसे हिंदी में आ जाएगा हमारे पास शब्द आ जाएंगे, शब्द आ जाएंगे, संज्ञा, सर्वनाम, विलोम शब्द हो गए, संधि विच्छेद हो गई, संधि विच्छेद हो गई, लिंग हो गए, मुहावरे हो गए, लोकोक्तियां हो गई। इसका हम एक जनरल ओवरव्यू लेंगे, इसको पढ़ेंगे, आराम से पढ़ेंगे और बिल्कुल शॉर्ट में पढ़ेंगे। और इंग्लिश का हो गया, वोकेबलरी हो गई, एनोनिमस हो गए, सिनोनिमस हो गए, एडजेक्टिव, कंजक्टिव, प्रेपोजिशन जो है, बहुत से लड्डू क्वेश्चन इसमें जो है, जिसे हम कह सकते हैं लड्डू क्वेश्चन जो होता है ना, लड्डू क्वेश्चन, उस तरीके से जो है ये क्वेश्चन आते हैं। अगर इसमें दस में से हमारे आठ भी ठीक हो जाते हैं तो हमें बहुत हेल्प मिलती है। तो यह जो था हमारा ओवरऑल syllabus था। I hope आपको जो है syllabus समझ आ गया होगा और आप प्रिपरेशन के लिए बिल्कुल रेडी हो गए होंगे, क्योंकि जो कमीशन है वो बहुत जल्दी आने वाला है और अभी से प्रिपरेशन करेंगे तभी जो है हमारा कमीशन जो है क्लियर होगा। तो मैं रोज आपके लिए बारह नून पे Maths की वीडियो लेके आऊँगा। बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे मैथ, भागेंगे नहीं, कम पढ़ेंगे लेकिन डिटेल में पढ़ेंगे और अच्छे से पढ़ेंगे। उसके बाद पाँच बजे पाँच बजे शाम को डेली जीके की होगी। अब जैसे कि टीजीटी मेडिकल का जो भी TGT Non-Medical का syllabus है, ठीक है, ये मेडिकल का हो, आर्ट्स का हो, जीके सो सभी को आता है। और ये जो जीके है, अब मैं इंडिया का जीके कवर करूंगा, क्योंकि एचपी का जो जीके है उसकी परसेंटेज जो है कमीशन में बहुत कम है, बहुत कम है, इसलिए जो है इंडिया की जीके को प्रेफरेंस दी जाएगी। तो ये दो syllabus के ऊपर जो है मैं आपको वीडियो लेकर जो है जरूर आऊंगा। और बीच बीच में हम फिजिक्स के ऊपर भी पढ़ेंगे, केमिस्ट्री के नोट्स भी मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे धीरे धीरे प्रोवाइड करवाता रहूंगा। जैसे मैंने टेट के नोट्स आपको प्रोवाइड करवाए थे, इन दोनों की तो वीडियो बनेगी। और जैसे जैसे चैनल ग्रो होता है तो मैं आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री की वीडियो भी उपलब्ध करवाऊंगा, लेकिन तब तक जो है मैं दो वीडियो डालूंगा और जो फिजिक्स और केमिस्ट्री के नोट्स हैं वो मैं आपको टेलीग्राम के माध्यम से आप तक उसकी पीडीएफ जो है पहुंचाता रहूंगा।
आई होप आपको एक ओवरऑल व्यू मिल गया होगा। अगर हाँ अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल positive approach को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ वीडियो को शेयर जरूर करें और अपने फ्रेंड्स को भी बताएं कि ये हमारा syllabus है, टीजीटी कमीशन आने वाला है और ऐसे ऐसे चैनल positive approach पे जो है इसकी कोचिंग जो है एक टाइप से शुरू हो चुकी है। तो धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।